समाच की खबरे हिंदी टीवी नियोज आज हम हैं मालवनी मलाड वेस्ट गेट नंबर साथ जमजम होटल के पास यहाँ पर आज बीमसी द्वारा तोड़न की कारवाई की जा रही है यहाँ पर इसलिए तोड़फुर किया जा रहा है क्यूंकि यहाँ पर कई बार कम्पलेन आ देते हैं जिसकी वज़े से जब एंबुलेंस आती जाती है वो समय पर होस्पिटल नहीं पहुंच पाती जिसकी वज़े से कई मेरीजों की जान चली जाती है उसको देखते हुए आज जमजम के पास जो खाली जगा थी जहां पर एक्ट्रा रिक्सा टेक्सी वाले गाड़ ज़रूर करें अगर आपको हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं अगर किसी भी तरीके का न्यूज या अड़िटाइजमेंट देना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल करें 7666471110 धन्यवाज़। जंता के लिए इन 5 सालों में क्या और इनसे जंता कितनी खुश है जोटे इन इनने अपने आपनी सेवाओ में जंता के लिए दिया है आज 50 तो orada कि ट्ने क्या 9th तुसरी बात आगे चलके बता हूंगा क्यो लोग लाग रुपय में दो लाग रुपय में पानी लिखके जाते थे आज जो में एक दम जो ओफिशली रेट में लोगों को पानी देने का काम कर लो क्या रेट हो सकते आपकी जो एक विजिबल रेट हो सकते हैं जो हम लोग अमारा प्लंबर बिटा दिया है मैं बोला जितना पैसा जितना लगता ओई पैसा लेने का इसके अंदर कोई अमांट फिक्स नहीं है जितना पाइप जितना जहां से हमने जगा जगा पाने की लाइन परिए मेरा मैप है यह 2017 में लगाया था आज कई न हम आज देख सकते हैं से पाइप लैन गई तो गई है हमारे मिर्त्र यहां है जामा मजिद के जो सदर है आप उनको पूछ सकते हो जो छोटी गली में भी चेंज का लाइन चली गय अप उनको भी पूछ सकते हो हर जो तो कोई हमको मतलम नहीं है, हम जंदा से पुछा अपला. जी हम बिल्कुर पुछेंगे सर अभी हम सर्वे करने के लिए हम जंदा से भी जाएंगे जंदा आपकी सेवा से किती हुष है और आपके लिए किता खुछ है आपके लिए बताएंगे सरे कमांट जो कि मतलब हम अपनी गरीब जंदा तक जो नहीं पानी तक पहुंच सके अभी जो अब यह सोच करती कि कितना लगीगा कितना नहीं लगीगा और अपने घरों में लेते हैं वह BMC में भरने का हमारे पास नहीं भरने का जो एक हमने प्लंबर तई किया उसके पास भर के करने का यहां के कहीं लोग जो है मिस्गाइड करते लोगों को अभी भी 30 35 35 35 अजार लेके काम दे रहे तो हम लोग हम लोग हमारे मंत्री असलम शेक जीने उस दिन आये तो बोले हमने यहां प्लंबर बिटाया उनके पास जाके अपने पेपर पुदब करो अपना लाइन लिलो और उससे बढ़कर बात क्या होती है उससे बढ़कर बात क्या है यह इसा आज तक कुछी ने किया है आज तक आपने इतने मेले देखे होगे है हमारे जो है खुद जमिन इस तर पर चलके जाके काम करने का काम करते है ऐसी है मैंने मेले को देखा है हमारे तो हमि जो मेल्य हां मंत्री साफ है आज उनके लिए जगा-जगा गुभना पड़ता है लेकिन वह आज भी ज़भे़के को हर एर कि आपने विधन साहे घुमते रहते है होगों से एक पानी के लबावान आपनी क्या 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 कि लब अप अब वाड में गूमतियों देख रही हों जो पचीश साल में कुछ नहीं हुआ रोड सिसी रोड बना के दे रहा हूं काम चालू यह आप देख रही हूं आज जो लोग गटर में से इसके अंदर चल रहे थे यह पूरे आज भी नगर में हिस्ट्री में पहली बार अगर कोई है जो नगर सेवक जो काम कर रहा है जो बिलकुल सिसी रोड बना रहा हूं हर गल्ली में बनाऊंगा यह पुरा श्रे हमारे मंत्री असलम सेख जी को जाता है क्योंकि उनके जो मैं पता ही हो है कदम पर मैं चल रहा हूं और उनके महारगा दर्शन में मुझे जो मदद मिल रही है जब जो भी आज होशे मैं उनको देता हूं उनके वज़सी क्योंकि उन्होंने जो लोगों यह जो उनका जो गड़ है उनकी मोबत है लोगों से जो वो लोग इसके लिए करना चाहते कहीं लोग यहाँ हैं जो इसके पहले 2019 में आ गए 2019 में जो आए यह पुरा यह स्लम देखकर एसारे करने के लिए यह लेकिन हमारे मंतरिशेक्ष जी का कहिना है मेरे लोग यहीं पर रहे गए और यहां में इसलम डिकलर करके इसलम में है तो जो अपना अश्याना यहीं पर रहना चाहते हैं विल्डिंग में नहीं जाना जाते हैं जो आसर ट्राफिक हमारे आपर जो अमी अमने रोड देखा बनते हुए इसके काम के बारे में आप कुछ बताएंगी तो आपने देख लिया होगा कि कल हमारे मंतरी साब रात को साड़े गहरा बज़े आगे अज बहुत दिन से उनका सर्वे चल रहा है रात को गहरा बज़े भी ट्राफिक थी उन्होंने इमिजेटली मुझे का विरे इस सब निकाल के चाहिए मैंने कान स्थार्ट कर दिया बहुत जल्दी जो पाइप का जो बंच आप कनेक्शन है वह को भी निकाल दूंगा यहां जो ट्राफिक की समस्या है बिल्कुल खतम कर दूंगा और जो लोग जूंज रहे वह बिल्कुल जूंज रहे जो भी गाड़ी खड़ा करेगा उदर उसको ख्लाम लगा कर डारेक उसके उपर कार्वाई हो इसको कितने दिन में मितलब बनके हो हो जाएगा जब बहुत जल्दी कतम कर दूंगा आप देखो कि तो हम बोल के दुने दिगा तक कर के दिखा रहो है जी हम अभी देखें यहां पर जो ट्राफिक की समस्या है जनता का उन्होंने वो खतम कर रहे और भी इनोंने अपने कामें बहुत अच्छे से इनोंने बता सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल करें 7666 47 1110 धन्यवाद